Hello friends, welcome again. अब तक हम पढ़ चुके थे synthetic applications of acetoacetic ester, यानी acetoacetic ester या ethyl Acetoacetate से हमने ऑर्गेनिक कंपाउंड बनाना सीख लिए थे। आज हम बात करेंगे कि ethyl Acetoacetate को कैसे बनाएं। तो बनाएंगे हम Claisen Condensation से। क्या होता है Claisen Condensation? Claisen Condensation में हम दो एस्टर लेंगे, इन एस्टर की रिएक्शन कराएंगे हम स्ट्रॉन्ग बेस की प्रेजेंस में, तो हमें मिलेगा बीटा कीटो एस्टर। क्या बोला मैंने? Claisen Condensation में हम दो एस्टर लेंगे, इन दो एस्टर की रिएक्शन कराएंगे हम स्ट्रॉन्ग बेस की प्रेजेंस में। स्ट्रॉन्ग बेस क्या लेना है? एल्कोक्साइड आयन। तो क्या मिलेगा हमें? बीटा कीटो एस्टर। अब जो बात ध्यान रखने की है वो ये है इसमें कि दो एस्टर जो हमने लिए हैं उनमें से एक एस्टर ऐसा होना चाहिए जिसमें अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट होना ही चाहिए। एक एस्टर में अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट होना ही चाहिए। Alpha hydrogen must be present in one of ester. अब बात आती है कि अल्फा हाइड्रोजन क्या होता है। अल्फा हाइड्रोजन फंक्शनल ग्रुप के जो, अ, फंक्शनल ग्रुप के अटैच जो कार्बन होता है, फर्स्ट कार्बन जो अटैच होता है फंक्शनल ग्रुप के, वो होता है अपना अल्फा कार्बन। जैसे देखो ये अपना है एस्टर, ये क्या है? फंक्शनल ग्रुप है। इससे अटैच फर्स्ट कार्बन क्या होगा? अल्फा कार्बन, और इस कार्बन से जुड़ी हुई हाइड्रोजन होगी अल्फा हाइड्रोजन। आई बात समझ में? अब देखो बीटा कीटो एस्टर क्या होता है। बीटा कीटो एस्टर होता है कि एस्टर के बीटा कार्बन पे क्या हो? कीटोन हो। ये क्या है? एस्टर है। इससे जुड़ा हो फर्स्ट कार्बन क्या होगा? अल्फा कार्बन, और सेकंड कार्बन क्या होगा? Beta carbon. तो ये जो बीटा कार्बन है वो क्या होना चाहिए? कीटोन होना चाहिए, तो वो होगा अपना बीटा कीटो एस्टर। आई बात समझ में? तो यहां मैंने एक जनरल रिएक्शन लिखी है। क्या है? R C double bond O O R dash. ये क्या है अपना? एस्टर है। एक एस्टर। हमें कितने एस्टर लेने हैं? दो एस्टर लेने हैं। एक एस्टर लिया है मैंने C H three C double bond O O R dash. और मैंने आपको एक बात बताई थी कि एक एस्टर में अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट होनी ही चाहिए। तो ये देखो, ये है अपना फंक्शनल ग्रुप, इससे जुड़ी हुई कार्बन अल्फा कार्बन, और इससे जुड़ी हुई हाइड्रोजन कौन सी होती है? अल्फा हाइड्रोजन होती है। तो इस वाले एस्टर में कितनी अल्फा हाइड्रोजन है? एक, दो, तीन, तीन अल्फा हाइड्रोजन है। जब इस एस्टर की रिएक्शन हम इससे कराएंगे तो क्या होगा? आर डैश ओ यहां से और एक अल्फा हाइड्रोजन इस वाले एस्टर से निकल के R dash O H, alcohol अपना बाहर निकल जाएगा और क्या बनेगा? R C double bond O C H two C double bond O O R dash, R C double bond O C H two C double bond O O R dash. क्या है ये? बीटा कीटो एस्टर। ये फंक्शनल ग्रुप, ये वाला कार्बन अल्फा कार्बन और ये वाला कार्बन बीटा कार्बन जिस पर कीटोन ग्रुप है, तो ये क्या बन गया अपना? Beta keto ester.
तो एक बात तो अपनी क्लियर हो गई कि Claisen Condensation से अपना क्या बनता है, बीटा कीटो एस्टर। और ये भी आपको पता होगा कि ethyl Acetoacetate क्या है, एक बीटा कीटो एस्टर है। तो अब हमें बनाना है ethyl Acetoacetate. क्या होता है ethyl acetoacetate? C H three C double bond O C H two C double bond O O C two H five. ये है ethyl Acetoacetate. ये क्या है अपना C double bond O O C two H five functional group. ये वाला कार्बन अल्फा कार्बन, ये वाला बीटा कार्बन जिस पर क्या है, कीटोन ग्रुप है। तो ये क्या हो गया अपना बीटा कीटो एस्टर। तो ethyl Acetoacetate क्या है, बीटा कीटो एस्टर है। इसका मतलब इसको हम Claisen Condensation से बना सकते हैं। Claisen Condensation में हमें दो एस्टर मॉलिक्यूल चाहिए होते हैं, तो हम ethyl acetate C H three C double bond O O C two H five जो कि एक एस्टर है कि लेंगे हम दो मॉलिक्यूल, इनकी रिएक्शन कराएंगे हम सोडियम एथोक्साइड की प्रेजेंस में। तो क्या होगा, एक एस्टर से ओ सी टू एच फाइव और एक एस्टर से अल्फा हाइड्रोजन निकल जाएगी और क्या बाहर हो जाएगा अपना C two C two H five O H ethanol, और क्या बन जाएगा C H three C double bond O C H two C double bond O O C two H five ethyl acetoacetate. ये तो हो गई एक जनरल रिएक्शन। अब हम पढ़ेंगे इसकी मैकेनिज्म। मैकेनिज्म पढ़ने से पहले एक बात समझो जो कि मैकेनिज्म में काम आएगी। देखो सी एच फोर को अपन क्या बोलते हैं, मैथेन। यदि हम एक हाइड्रोजन निकाल दें तो सी एच थ्री इसको क्या बोलेंगे, मिथाइल ग्रुप। और यदि हम दो हाइड्रोजन निकाल दें तो क्या बोलेंगे, मेथिलीन ग्रुप। यदि ये मेथिलीन ग्रुप दो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप के बीच में लगी हुई हो, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप जैसे साइनाइड, नाइट्रो, एस्टर ग्रुप, इनके बीच में लगी हुई हो, तो जो हाइड्रोजन होगी वो कैसी होगी, अपनी एसिडिक होगी और H plus की फॉर्म में बाहर निकल जाएगी। ये देखो ये क्या है, मेथिलीन ग्रुप, और ये क्या है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, इनके बीच में ही लगी हुई है। तो ये हाइड्रोजन कैसी होगी अपनी, एसिडिक, और H plus की फॉर्म में निकलेगी और क्या बन जाएगा अपना, कार्ब एनायन। एक एग्जाम्पल देखो, एथिल साइनो एसीटेट, ये क्या है, मेथिलीन ग्रुप। साइनाइड क्या है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, और एस्टर भी क्या है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। तो ये जो कंपाउंड होगा जिसमें मेथिलीन ग्रुप दो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप के बीच में लगी हुई हो, ऐसे कंपाउंड को अपन बोलते हैं एक्टिव मेथिलीन कंपाउंड। आई बात समझ में? और ये जो हाइड्रोजन होगी वो कैसी होगी, इसमें एसिडिक होगी, बेस के द्वारा इजीली रिमूव हो जाएगी और अपना अप, और अपना क्या बनेगा, कार्ब एनायन। आई बात समझ में? तो अब आते हैं अपन मैकेनिज्म पे। तो स्टेप फर्स्ट क्या है अपना, देखो इथोक्साइड आयन, ये क्या है अपना, एक स्ट्रॉन्ग बेस है। कहां से आया है, हमने सोडियम एथोक्साइड लिया था ना, वहां से आया है। इथोक्साइड आयन ethyl acetate के अल्फा हाइड्रोजन को निकाल करके क्या बनाएगा, अल्कोहल बनाएगा C two H five O H, ethanol. देखो C two H five O minus और ये जो अल्फा हाइड्रोजन है वो बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को इधर देगी, यहाँ पे आएगा प्लस और ये आएगा माइनस, तो ये C two H five O minus H plus क्या बन गया? ethanol. और साथ में क्या मिला अपन को? Carb anion, C H two minus C double bond O O C two H five. ये क्या है? कार्ब एनायन, मतलब न्यूक्लियोफाइल है। ये जो कार्ब एनायन है वो रेजोनेंस द्वारा क्या होगा? स्टेबल होगा। देखो C H two minus C double bond O O C two H five ये लिखा हुआ है। ओ की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा, ये बॉन्ड के इलेक्ट्रॉनों को अपनी साइड लेगी, तो ओ के ऊपर माइनस सी के ऊपर प्लस, और ये प्लस माइनस क्या बन जाएगा यहाँ? डबल बॉन्ड, तो C H two double bond C O minus O C two H five. आई बात समझ में? अब स्टेप सेकंड में क्या होगा? स्टेप फर्स्ट में अपना क्या बना? कार्ब एनायन। ये क्या है? एक न्यूक्लियोफाइल है। और आपको एक याद होगा कि हमने ethyl acetate के कितने मॉलिक्यूल लिए थे? दो मॉलिक्यूल लिए थे। इधर देखो, ethyl acetate के हमने दो मॉलिक्यूल लिए थे, लिए थे ना। एक मॉलिक्यूल तो अपना ये रहा और दूसरा मॉलिक्यूल ये रहा C H three C double bond O O C two H five. Plus minus करो, ओ की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा, बॉन्ड के इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर लेगी, ओ के ऊपर माइनस सी के ऊपर प्लस। ये क्या है? कार्ब एनायन, ये है न्यूक्लियोफाइल। तो ये जो सी एच टू माइनस है इस कार्बन पे क्या करेगा? अटैक करेगा सी प्लस पे। तो देखो क्या बनेगा, देखो C H three C O minus C H three C O minus O C two H five O C two H five, इसी के ऊपर क्या है? प्लस है, और सी के ऊपर माइनस, तो ये माइनस इस प्लस पे अटैक करेगा। तो क्या बना? C H two C double bond O O C two H five, C H two C double bond O O C two H five, ये बन गया हमारा। अब देखो O C two H five अपने बॉन्ड के इलेक्ट्रॉनों को लेगा, तो यहां आ जाएगा माइनस और यहां आ जाएगा प्लस, और ये बॉन्ड हो जाएगा ब्रेक, तो एथोक्साइड आयन तो बाहर निकल जाएगा, और C प्लस और O माइनस इन दोनों के बीच बन जाएगा डबल बॉन्ड। तो क्या बना? C H three C double bond O C H two C double bond O O C two H five. ये क्या है? Ethyl acetoacetate. हिसाब से तो अपनी मैकेनिज्म यहीं खत्म हो जानी चाहिए थी, क्योंकि हमें चाहिए भी क्या था? ethyl acetoacetate, ये चाहिए था। लेकिन मैकेनिज्म अभी यहाँ खत्म नहीं हुई है। क्यों नहीं हुई है? देखो मैंने अभी आपको एक्टिव मेथिलीन कंपाउंड्स के बारे में बताया था। ये देखो सी एच टू क्या है? मेथिलीन ग्रुप, इसके इधर भी लगा हुआ है इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप और इधर भी लगा हुआ है इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। तो ये जो H होगी वो क्या होगी? एसिडिक होगी। और C two H five O minus क्या है? बेस है। तो ये जो बेस है वो H प्लस को ले जाएगा। तो स्टेप थर्ड में अपना क्या होगा? ये क्या है? Ethyl, ethyl, ethyl acetoacetate, C H three C double bond O C H two C double bond O O C two H five. C two H five O minus क्या है? स्ट्रॉन्ग बेस है, तो ये H प्लस को ले जाएगा।
तो H बॉन्ड के इलेक्ट्रॉनों को इधर देगी, तो C के ऊपर माइनस, H के ऊपर प्लस, तो C two H five O minus और H प्लस ethanol बाहर निकल जाएगा। क्या बन जाएगा अपना carb anion, C H three C double bond O C H minus C double bond O O C two H five. इस कार्ब एनायन की बनेगी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनने से ये कार्ब एनायन हो जाएगा स्टेबल। रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाना मैं पहले भी बता चुकी हूं। देखो C H three C double bond O C H minus C double bond O O C two H five. O की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा, बॉन्ड के इलेक्ट्रॉनों को अपनी साइड लेगा, तो O के ऊपर माइनस, C के ऊपर प्लस, तो ये C प्लस और C माइनस यहां बन जाएगा अपना डबल बॉन्ड। तो क्या बना, C H three C O minus double bond C H C double bond O O C two H five. ऐसे ही यदि ये वाला O बॉन्ड के इलेक्ट्रॉनों को लेता है तो O के ऊपर माइनस, C के ऊपर प्लस, तो क्या बनेगा C H three C double bond O C H double bond C O minus O C two H five. ये क्या है, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। कितनी बनी है, तीन। तो ये जो एनायन अपना बना है वो होगा स्टेबल। वैसे तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर दिखाने की नीड नहीं है, लेकिन यदि आप एग्जाम में बना के आओगे तो काफी इंप्रेसिव होगा। स्टेप थर्ड में अपना क्या बना, कार्ब एनायन। ये कार्ब एनायन Na प्लस से रिएक्शन करके क्या बनाएगा, sodium salt C H three C double bond O C H minus Na plus C double bond O O C two H five. मैं पहले भी बता चुकी कि सोल्ट कंप्लीटली आयनाइज होते हैं, तो इनमें आप सी एच माइनस और Na प्लस के बीच बॉन्ड मत बनाना। आपने कभी देखा है NaCl को ऐसे लिखा हुआ बॉन्ड बनते हुए? NaCl क्या है, सोल्ट है, तो आपने ऐसे लिखा हुआ नहीं देखा ना, ऐसे ही लिखा होता है NaCl। क्यों? क्योंकि सोल्ट कंप्लीटली आयनाइज होते हैं, इनमें Na प्लस और Cl माइनस के, Na plus Cl minus ions के बीच में ओनली अट्रैक्शन होता है। ऐसे ही यहाँ पे CH माइनस Na प्लस इन आयंस के बीच में अट्रैक्शन है, कोई बॉन्ड नहीं है। आई बात समझ में? स्टेप फिफ्थ में क्या होगा, जो हमारा सोडियम सोल्ट बना है वो एसिटिक एसिड से रिएक्शन करके ethyl Acetoacetate देगा, C H three C double bond O C H two C double bond O O C two H five, और यही हमें चाहिए था। साथ में हमारा क्या बना, sodium acetate C H three C O O minus N A plus. So friends, I hope आपको Claisen Condensation समझ आया हो। नेक्स्ट वीडियो में हम ethyl Acetoacetate को एसीटोन से बनाएंगे। Thank you.